जैसे कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि किन मिंग तियानदो इंपीरियल स्कूल के अंदर आया था और उसने अपने साथी टीचर्स को मार्शल सोल हॉल के खिलाफ एक साथ लड़ने को मना लिया था। वहीं तैंग शैंग जो ग्रैंड सी मास्टर से लड़ रहा था, उसने उनका एक टेंटिकल तोड़ दिया था, लेकिन उन्होंने अपनी फिफ्थ स्पिरिट रिंग जिसकी पावर रीजनरेशन की थी, उसका यूज करके अपने टेंटिकल्स को फिर से ग्रो कर लिया था। ये देखकर सब काफी हैरान हो गए थे और अब सी मास्टर अपनी एनर्जी का अटैक तैंग शैंग पर करने लगता है। तैंग शैंग को भी कुछ समझ नहीं आ रहा होता कि उसे अब क्या करना चाहिए, क्योंकि अगर तैंग शैंग सी मास्टर के सारे टेंटिकल्स भी काट डाले तो भी सी मास्टर रीजनरेशन की पावर से खुद को हील कर लेगा। लेकिन तैंग शैंग ऐसे हार नहीं मान सकता था, इसलिए वो कुछ सोचकर अपने स्वेलोइंग गोल्डन थ्रेड्स का यूज करता है और मैजेस्टिक नेचर को फैलाता है। अगर आपको ना पता हो कि मैजेस्टिक नेचर क्या है तो मैं आपको बता दूं कि majestic nature blue silver domain की इवॉल्व डोमेन है। तैंग शैंग अब अपने इस इवॉल्व डोमेन को हर तरफ फैलाकर अपने गोल्डन थ्रेड से उनकी सोल पावर सक करने की कोशिश करता है, लेकिन उसको ऐसा करने में बहुत ज्यादा स्ट्रगल करना पड़ रहा था, क्योंकि सी मास्टर एक ग्रैंड Soul Land मास्टर हैं और उनकी सकिंग पावर तैंग शैंग की सकिंग पावर से ज्यादा है। वो तैंग शैंग की अब इस नादानी पर हंसते हैं और कहते हैं कि क्या तुम्हें अभी तक मेरी चाल समझ नहीं आई? जितना ज्यादा मेरा तुमसे कांटेक्ट होगा उतनी ज्यादा मेरी स्वेलोइंग पावर होती जाएगी। तुम भले ही ओशन सी गॉड के हायर हो, लेकिन तुमने मुझे अपनी इस नादानी से काफी ज्यादा डिसअपॉइंट किया है। अब समय आ गया है कि मैं इस खेल को खत्म करूं। वो ऐसा कहकर अपना फाइनल अटैक करते हैं और अपनी नाइन सोल स्किल जिसका नाम टाइडल वेव ग्रेविटी है उसका यूज करता है। उसका यूज करते हैं। इसका यूज करने के बाद उनकी ग्रेविटी बहुत ज्यादा बढ़ जाती है और हर चीज उनकी तरफ खींचने लगती है। तैंग शैंग के दोस्त भी उनकी तरफ खींचने लगते हैं, लेकिन जियान मोटू को संभाल लेती है और बाकी सब दोस्त भी अपने अपने पार्टनर को वहाँ खींचने से रोक लेते हैं। तैंग शैंग भी उनकी तरफ खींचा जा रहा था, लेकिन उसने अपनी स्पाइडर लेग से खुद को संभाल रखा था, लेकिन उसे ये पता चल गया था कि वो ज्यादा देर तक इसको कंट्रोल नहीं कर सकता है, इसलिए वो खुद अब ग्रेविटी की तरफ जाने का डिसाइड करता है और उनकी ग्रेविटी बॉल के अंदर जाने लगता है। वो उसके अंदर जाकर अपने आप को एक अलग सी जगह पर महसूस करता है। उसकी बॉडी हल्की हो गई थी और उसको आसपास कुछ भी नजर नहीं आ रहा था। वो आगे बढ़कर इस जगह को देखने की कोशिश करता है, लेकिन उसे कुछ समझ नहीं आता। लेकिन वो नोटिस करता है कि उसकी सोल पावर दस गुना ज्यादा तेजी से कम हो रही है। वो अब आगे बढ़ने लगता है और अब उसे आगे बढ़ने के लिए भी सोल पावर का यूज करना पड़ रहा था। वो सी मास्टर की ग्रेविटी के अंदर था और बाहर सारे दोस्त तैंग शैंग को देख पा रहे थे। उसके दोस्त समझ जाते हैं कि तैंग शैंग सी मास्टर के एक टेंटिकल के अंदर घुस गया है। जियोबाई उन सभी को बताती है कि सी मास्टर ने अपनी नाइन स्पिरिट रिंग का यूज किया है। उनकी इस टेक्निक का यूज करने की वजह से उनके आसपास की ग्रेविटी बहुत ज्यादा इंक्रीज हो गई है। हालांकि तैंग शैंग की बॉडी को ये सब महसूस नहीं होता है, लेकिन उसकी सोल पावर इस ग्रेविटी की वजह से लगातार कम होती जाएगी। अगर उसने अब ये चाल जल्दी से नहीं समझी तो तैंग शैंग कभी वहाँ से बाहर नहीं निकल पाएगा।
वो लोग बाहर जोर जोर से तांग शैंग तांग शैंग चिल्ला रहे थे, लेकिन तांग शैंग को अंदर कुछ सुनाई नहीं देता और तांग शैंग परेशान होता हुआ आगे ही बढ़ता रहता है। वो आगे बढ़ रहा होता है, लेकिन तभी उसे थोड़ा बहुत महसूस होता है कि उसे कोई पुकार रहा है। वो समझ जाता है कि ये जगह एक भूल भुलैया है और उसे उसका एग्जिट ढूंढना होगा। वो अपने पास एक टेंटिकल को छूने की कोशिश करता है, लेकिन वो टेंटिकल तांग शैंग के छूते ही उस पर काउंटर अटैक कर देता है। तांग शैंग अपनी सोल पावर लगातार लूज करता जा रहा था और वो अपनी कोई सोल स्किल भी यूज नहीं कर पा रहा था। उसकी बॉडी वीक होती जा रही थी और वो बहुत परेशान भी हो रहा था, लेकिन अब भी वो हार नहीं मानता है और डिसाइड करता है कि चाहे ये कोई भी जगह हो, वो यहाँ से बाहर निकल कर ही रहेगा। वो पंच मारकर अपने आगे आने वाले टेंटिकल्स को अब साइड हटाता है और आगे बढ़ता जाता है। वो एक खाली मैदान पर पहुंचता है जहां नीचे हर जगह सिर्फ पानी ही पानी था और उसे अपने सामने एक अलग सी चीज दिखती है। वो उस चीज के पास जाता है और उस चीज ने तांग शैंग को जकड़ा हुआ था। तांग शैंग ये देखकर काफी ज्यादा शॉक हो जाता है, लेकिन अब वो समझ जाता है कि उसकी बॉडी इस सी घोस्ट मास्टर ने जकड़ी हुई है और वो अभी स्पिरिट के रूप में यहाँ वहाँ घूम रहा है। अब उसकी स्पिरिट उस चीज पर मुक्का मारती है, जिस वजह से उसकी बॉडी लूज हो जाती है और वो फिर अपनी बॉडी के अंदर आ जाता है। अब वो अपनी सोल पावर और सोल स्किल का यूज कर पाएगा। और अब बाहर खड़े दोस्त भी समझ जाते हैं कि तांग शैंग की सोल पावर पहले के मुकाबले अब कम रेट से घट रही है। वो ये बात जानकर बहुत ज्यादा खुश होते हैं। अब तांग शैंग फिर अपनी सोल पावर का यूज करते हुए घोस्टली ट्रेस का इस्तेमाल करता है और फिर आगे बढ़ने लगता है। वो आगे बढ़ते बढ़ते सी मास्टर तक पहुंच जाता है और सी मास्टर अब उसके ऊपर अपना एक हमला करते हैं, लेकिन तांग शैंग अब उनके हमले से बच जाता है। उनमें अब कॉम्बैट फाइट होने लगती है, जिसमें तांग शैंग भारी पड़ता हुआ नजर आता है। सी मास्टर ये देखकर काफी ज्यादा शॉक हो गए थे कि तांग शैंग ने इतनी जल्दी उन्हें ढूंढ लिया है। वो तांग शैंग से पूछते भी हैं कि आखिर तुमने मुझे इतनी जल्दी कैसे ढूंढ लिया। इस पर तांग शैंग कहता है कि उसने भूल भुलैया के अंदर बहुत सारे मार्क्स क्रिएट कर दिए थे। अब सी मास्टर समझ जाते हैं और वो फिर उससे पूछते हैं कि क्या तुम्हें सच में लगता है कि तुम अपनी इस बच्चों वाली ट्रिक से मुझे हरा पाओगे। वो फिर एक बहुत भयानक हाई फ्रीक्वेंसी की साउंड एमिट करते हैं और इतनी हाई फ्रीक्वेंसी को सुनकर सब बहुत ज्यादा परेशान होने लगते हैं और बाहर तक इसका असर होने लगता है। उसके सारे दोस्त भी इससे अफेक्ट होने लगते हैं और उन्हें दर्द होने लगता है और फिर यही एपिसोड खत्म हो जाता है।